मुरित्तक के साथियों ने बताए कि मुरित्तक 54 वर्षिया मुत्तु स्वामी तमिलनाडू के ग्राम मंजनूर का रहने वाला था और बोरिंग करने वाले वाहन में काम करता था मुरित्तक के साथियों ने बताए कि 54 वर्षिया मुत्तु स्वामी तमिलनाडू के ग्राम मंजनूर का रहने वाला था और बोरिंग करने वाली वाहन में काम करता था यहां दिर रात धाबे के पास इसकी अचानक मौत हो गए जिसमें एक सवाठ हैमुलेंस की सहायता से जिलाश्पता लाए गया जहां ड्यूटी डाक्टर प्रमोद दिवेदी ने भी जांच करके उसे मृत खुसित कर दिया हुई पुलिस की मौजुद्गी में डाक्टरों द्वारा पी एम करवाई की गई एवं रित्ता के सव कॉंदिम संसकार के लिए उसके परिजनों को सौब दिया गया और पुलिस द्वारा मामले की जांच की जा रही है द्राइवर ने यह कुलने टाइम उसका आट अटक हो गया इधर सांत हो गया था आए सब्सक्राइब की ने बहरा वाला लेकिया बराद पुलाए तो पुलाए तो पुलाए तो लोग चाई पीने भरोला डावा जब गया है तो वहाँ पे बोर्बेल वाले जो लेवर रहते हैं उनमें एक वित्ति को अचानक खाना अना खाया आटैक आ गया वहीं पे खतम हो गया फिर इसके अर्थफोन लगाए 108 में तो कदीब ए पुलिस पहुंची फिल जाके उनको ले गया है एक लगभक चववन वर्स के पुरुष को मरत अवस्था में जिलाची के सालाव मरिया में लाया गया था और उस समय के डूटी डॉक्टर द्वारा बताया गया कि वहां किसी बोर्वेल कंपनी में काम करता था एवं तमिल न जो बोर्वेल की राड है उसको लेके वो लोग तमील नाडू से यह मरिया भरावला में आके विए थे लेके आये जिनका बोर्वेला और साथ ही लोग काम करते हैं उनको देने के लिए बोले कि ट्रक पंचर हो गया था और वो पंचर बनाने के लिए टायर खोल रहा था जिसके पिता स्वर्गी पिथा मातू उम्र चौमान वर्स का रहने वाला है जिसकी पंचर नावा पीम कारवाई की जा चुकी है पेशाम मर्या से संकर सिंग चंदिल की खास रिपोर्ट